नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Pathfinder study point में। तो इस सेशन में हम लोग पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी को कंटिन्यू करेंगे। ये पार्ट टू है। पार्ट टू, पार्ट वन कल ही अपलोड हुआ था, जिस जिन्होंने नहीं देखा है वो उसको देख सकते हैं, क्योंकि जितने भी एग्जाम्स हैं उनमें साइंस सेक्शन के अंतर्गत पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी जो है इससे क्वेश्चंस ज़रूर आते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक जो है गलती सुधारते हैं जो मेरी बुक में ही है और इसको मैंने आज तक ध्यान नहीं दिया था। तो इसमें जो है जंतु पर्यावरण को हम लोग क्या कहते हैं, फौना कहते हैं, और वनस्पति पर्यावरण को फ्लोरा कहते हैं। इसको जो है आप करेक्ट कर लीजिएगा अगर आपने लिखा है कहीं पर, क्योंकि ये एक बड़ी गलती है जो मैंने भी ध्यान नहीं दिया था। अब आगे का स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग को फूड चेन से स्टार्ट करना है। तो इसमें सबसे पहले खाद्य श्रृंखला होती क्या है? जीवधारियों का वह क्रम जिसमें जीवधारी भोज एवं रक्षक के रूप में परस्पर संबंध रखते हैं। इनमें खाद्य ऊर्जा का प्रवाह एक दिशा में ही होता है। तो इसका जो है सबसे जो प्राइमरी लेवल की अगर हम बात करें तो सबसे नीचे उत्पादक होते हैं जो हरे पौधे होते हैं, जो सूर्य की उपस्थिति में, सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में प्रकाश संश्लेषण आदि क्रियाओं से भोजन का उत्पादन करते हैं। उसके ऊपर जो डिपेंडेंट पहले उपभोक्ता होते हैं उनको हम प्राथमिक उपभोक्ता या प्राइमरी कंज्यूमर कहते हैं। फिर प्राथमिक उपभोक्ताओं को खाने वाले उपभोक्ता कौन से होते हैं? सेकेंडरी यानी द्वितीयक उपभोक्ता होते हैं। उसके बाद इसी तरह से तृतीयक उपभोक्ता और सबसे आखिरी चरण में अपघटक या डिकम्पोजर्स आते हैं जो मरे हुए जानवरों को जो है खा लेते हैं। तो इस तरह से जो है ये एक खाद्य श्रृंखला बन जाती है। अब इसमें कई तरह की खाद्य श्रृंखलाएं होती हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं परभक्षी या आखेटक भोजक श्रृंखला यानी प्रेडेटर फूड चेन या फूड साइकिल। तो इसमें क्या होता है, सबसे पहले पौधे आते हैं जो उत्पादक का कार्य करते हैं, उनको खाने वाले शाकाहारी जीव जो प्राथमिक उपभोक्ता होते हैं। फिर तीसरे नंबर पर मांसाहारी जीव होते हैं जो शाकाहारी जीवों को खाते हैं अपने पोषण के लिए। और मांसाहारी जीवों को भी जो है उनके ऊपर भी एक कैटेगरी होती है हिंसक पशु, जो सबसे बड़े, जिसमें शेर वगैरह आते हैं, तो जो खाद्य श्रृंखला में सबसे ऊपर होते हैं। तो इस तरह से ये आखेटक भोजन श्रृंखला होती है। यानी इसमें क्या होता है, इसमें ज़्यादातर जो है एक दूसरे को का भोजन आखेट के द्वारा यानी शिकार के द्वारा खाया जा रहा है। फिर परपोषी भोजन श्रृंखला क्या होती है, इस ये भोजन श्रृंखला बृहद खारी शाकाहारी जीवों से लघुकाय जीवों की ओर होती है। यानी शाकाहारी को जो है उनसे छोटा मांसाहारी खा रहा है, फिर उनसे छोटा मांसाहारी उनको खा रहा है। तो इस तरह से देखा जाए तो ये शारीरिक रचना में बृहत्कारी शाकाहारी जीवों से लघुकायों की, लघुकाय जीवों की ओर जो श्रृंखला चलती है वो परपोषी भोजन श्रृंखला होती है। फिर तीसरे तरह की जो होती है वो मृतोपजीवी भोजन श्रृंखला होती है। इसमें शुरुआती भोजन की कहाँ से होती है? जो मृतक जीव जंतु या पेड़ पौधे होते हैं उनके शरीर को उनके क्षय से कार्बनिक पदार्थ बनता है और उन कार्बनिक पदार्थों पर जीवाणु या अपघटक जो है क्रिया करके उनको सबसे सरलतम जो है पदार्थों में तोड़ देते हैं। तो ये मृत जीवी या इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं, सैप्रोफिट, सैप्रोफिटिक फूड चेन होती है। आगे देखते हैं, अब बात करते हैं पारिस्थितिकी अनुक्रम। तो इसको जो है इकोलॉजिकल सक्सेशन कहते हैं इंग्लिश में, जो लोग हिंदी में नहीं समझ पाते हैं वो सक्सेशन जान लें। तो इसमें क्या होता है, किसी विशिष्ट क्षेत्र में पारिस्थितिकी समुदाय की स्थापना को पारिस्थितिक अनुक्रम कहते हैं। यानी कोई एक पर्टिकुलर क्षेत्र है जहां पर पहले से बहुत ज़्यादा जो है कम्युनिटीज़ नहीं रह रही हैं, इकोलॉजिकल इकोलॉजिकल जो है पॉइंट ऑफ व्यू से, वहाँ पर नए पारिस्थितिकी तंत्र की स्थापना और वो किस क्रम में हो रही है, इसी को पारिस्थितिकी अनुक्रम या इकोलॉजिकल सक्सेशन बोलेंगे। तो ये दो तरह की हैं। पहले है प्राथमिक। प्राथमिक में क्या होगा, पारिस्थितिकी समुदाय का एक ऐसे क्षेत्र में विकास हो जहां पहले से कोई भी पारिस्थितिकी समुदाय विद्यमान ना हो। यानी ऐसा क्षेत्र जहां पर पहले से कोई भी पारिस्थितिकी तंत्र ना मौजूद हो, वहां पर नए पारिस्थितिकी तंत्र का विकास हो जाना वो प्राथमिक पारिस्थितिकी अनुक्रम या प्राइमरी इकोलॉजिकल सक्सेशन कहलाएगा। जैसे कोई रेतीली भूमि है तो उस पर कोई भी जो है पहले से जो है पारिस्थितिकी तंत्र नहीं होता है, या मूल वानस्पतिक समुदाय का क्रम, ये सभी इसके उदाहरण हैं। द्वितीयक या सेकेंडरी पारिस्थितिकी अनुक्रम क्या है, जहां पहले से कोई समुदाय विद्वान था परंतु बाद में वो नष्ट हो गया है और वहां पर अगला पारिस्थितिकी तंत्र विकसित हो गया है, तो उसको हम द्वितीयक की श्रेणी में रखते हैं। जैसे कि उदाहरण के लिए अगर आग से जंगल नष्ट हो गया है तो वहां पुनः वन समुदाय का विकसित होना ये सेकेंडरी इकोलॉजिकल सक्सेशन के एग्जाम्पल्स में आता है। अब बात करते हैं जिस तरह से फूड चेन होता है उसी तरह से इकोलॉजिकल पिरामिड्स होते हैं। किसी भी पारिस्थितिकी तंत्र में प्राथमिक उत्पादकों यानी हरे पौधों एवं विभिन्न श्रेणी के उपभोक्ताओं जैसे पहला प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक की संख्या, जीवभार तथा संचित ऊर्जा में पारस्परिक संबंधों के चित्रीय निरूपण को इकोलॉजिकल पिरामिड्स कहते हैं, जो कि आपने देखा होगा इस तरह से दिखाया जाता है। अभी आगे मैं आपको डायग्राम से भी दिखाऊंगा। तो इकोलॉजिकल पिरामिड जो है इसकी संकल्पना सर्वप्रथम चार्ल्स एल्टन ने 1927 में प्रस्तुत की। इकोलॉजिकल पिरामिड तीन तरह के होते हैं मुख्यतः। पिरामिड ऑफ नंबर यानी जिसमें जीव की संख्या के आधार पर हम पिरामिड बनाते हैं। फिर पिरामिड ऑफ बायोमास यानी जीव जो होते हैं उनका जो सकल मास होता है यानी भार होता है, जीव भार, उसके आधार पर अगर हम पिरामिड को ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन में दिखा रहे हैं तो वो पिरामिड ऑफ बायोमास कहलाएगा। और पिरामिड ऑफ एनर्जी जिसमें हम संचित ऊर्जा के ह्रास या बढ़ने का क्रम अगर हम दिखाते हैं पिरामिड में तो वो पिरामिड ऑफ एनर्जी कहलाएगा। अब एक एक को लेके चलते हैं। सबसे पहले जीव संख्या का पिरामिड, तो इसको पहले हम जो है एक डायग्राम से ही समझने का प्रयास करते हैं। तो जीव संख्या का जो पिरामिड होता है, अगर इसको हम इस तरह से पिरामिड मान लें, ये देखिए, तो इसमें सबसे नीचे क्या आएंगे, उत्पादक या हरे पौधे आएंगे, क्योंकि हरे पौधों में की संख्या सर्वाधिक होगी। यहाँ पर संख्या की बात हो रही है तो सबसे ज़्यादा संख्या में उत्पादक हरे पौधे होंगे। उसके बाद प्राथमिक उपभोक्ता, उनके नंबर्स जो है हरे पौधों से कम हो जाएगा, तो प्राथमिक उपभोक्ता जो कि शाकाहारी होते हैं क्योंकि वो जो है सीधे सीधे वनस्पतियों को खाते हैं, ये दूसरे नंबर पे आ जाएंगे। फिर प्राथमिक उपभोक्ताओं को खाने वाले द्वितीयक उपभोक्ता जो मांसाहारी प्रकृति के होंगे उनकी संख्या प्राथमिक से और कम होगी, तो वो द्वितीयक में आ जाएंगे यानी उसके ऊपर आ जाएंगे। फिर द्वितीयक मांसाहारी जैसे मान लीजिए मेढक है, चूहा है, इनको खाने वाले जीव तृतीयक या सर्वाहारी जो कहलाते हैं, ये सबसे ऊपर आएंगे और इनकी संख्या जो है सबसे कम होगी इस पिरामिड में। यानी प्राथमिक उपभोक्ताओं की सबसे उत्पादकों की सबसे ज़्यादा संख्या होगी और तृतीयक यानी सर्वाहारी की सबसे कम संख्या होगी। तो इस तरह से ये पिरामिड जो है नीचे से ऊपर इस तरह से बन जाएगा। अब इसकी जो है बातें मुख्य क्या है वो पढ़ लेते हैं। यह पिरामिड प्राथमिक उत्पादकों एवं विभिन्न श्रेणी के उपभोक्ताओं की संख्या के आधार पर निरूपित होता है। आधार में हमेशा इसके प्राथमिक उत्पादक होते हैं यानी हरे पौधे। फिर ऊपर की ओर क्रमशः प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक उपभोक्ताओं की संख्या होती है। सबसे ऊपर उच्चतम श्रेणी के मांसाहारी यानी इनको हम टॉप कार्निवोरस एनिमल्स कहते हैं, ये होते हैं। और पिरामिड इसका जो है सीधा और उल्टा दोनों हो सकता है। यही क्वेश्चंस इसमें आते हैं कि सीधा कहाँ होता है और उल्टा कहाँ पर होता है। तो आगे हम देखते हैं सीधा और उल्टा कहाँ होता है, ये आपको जरूर याद कर लेना है। घास स्थली यानी अगर कोई ग्रास लैंड है उसमें पारिस्थितिकी तंत्र जो है बिल्कुल सीधा होगा हमेशा, संख्या के पिरामिड की यहाँ बात हो रही है। और फसल स्थली यानी क्रॉप लैंड है, इसका पारिस्थितिकी तंत्र भी सीधा होगा इस तरह से। लेकिन उल्टा किसका होगा? एक पेड़ का इकोसिस्टम। तो देखते हैं कि फसल का जो पेड़ का जो सॉरी इकोसिस्टम होता है वो उल्टा क्यों होता है। तो पहले हम एक उल्टा पिरामिड बनाते हैं इसको समझने के लिए। अब हम मान लेते हैं कि यहाँ पर जो है बेस में, क्योंकि ये उल्टा सिस्टम है तो इसका बेस हम इधर मानेंगे। ये यहाँ पर क्या है, हरा पौधा है, कोई एक पेड़ है, मान लीजिए आम का पेड़ है यहाँ पर, तो आम का पेड़ संख्या में कितना होगा, एक होगा। अब इस पर डिपेंडेंट कौन है, मान लीजिए कोयल है और अन्य पक्षी हैं, तोता है, वो मान लीजिए दस पंद्रह होंगे नंबर्स में जो इसके फलों को खा रहे हैं, तो वो प्राथमिक उपभोक्ता हो गए। अब उनको खाने वाले जीव द्वितीयक उपभोक्ता, उनकी संख्या और ज़्यादा होगी, ये जो है बीस से तीस चालीस तक हो सकते हैं, जिनमें बाज, गिद्ध और बड़े पक्षी जो है, जो मांसाहारी पक्षी होते हैं वो आते हैं, तो इन्होंने उसको खाया। उसके बाद इन पक्षियों को जो है डिकम्पोजर्स, जो जिनको अपघटक हम लोग कहते हैं, ये सबसे ज़्यादा नंबर्स में होता है, इनमें कई सारी बैक्टीरिया और फंजाई आती हैं, उन्होंने डिकम्पोज किया बाद में। तो इस तरह से देखा जाए तो ये पिरामिड क्या है, इसके बेस पे जो है आम का पेड़ यानी एक जो है सिंगल वृक्ष आ रहा है, इसलिए ये जो है उल्टा पिरामिड होगा जीवभार के अनुसार। अब बात करते हैं <clears throat> सॉरी जीव संख्या के अनुसार। अब बात करते हैं जीवभार का पिरामिड यानी बायोमास पिरामिड। इसमें जीवभार को निरूपित किया जाता है, इसके आधार पर प्राथमिक उत्पादक यानी हरे पौधे होते हैं। ये सीधा और उल्टा दोनों हो सकता है। जीवभार का पिरामिड जो है सीधा और उल्टा ये भी दोनों हो सकता है। सीधा किसका होगा? वन और घास स्थल, जो कि ऊपर भी हमने बात की थी, तो उसमें भी वन और घास स्थल और या जो है क्रॉपलैंड जो है सीधा होता था, क्योंकि प्राथमिक उत्पादकों का जीवभार सर्वाधिक होता है इनमें। और जीवभार का पिरामिड उल्टा कहाँ पर होता है? तालाब के इकोसिस्टम में। इसमें जो प्राथमिक उत्पादक होते हैं वो कौन से होते हैं? वो फाइटोप्लैंक्टन्स होते हैं। फाइटोप्लैंक्टन्स क्या होते हैं? ये एक कोशिकीय अति सूक्ष्म जो है पौधे होते हैं, जो जिनमें जो है एल्गी शामिल है या जो है कुछ बैक्टीरिया होते हैं, green green bacteria, blue green algae जिनको हम कहते हैं, तो ये उसमें उत्पादक होते हैं। और इनका जो अगर बायोमास देखा जाए तो इनका बायोमास बहुत ही कम होता है, क्योंकि ये एक कोशिकीय होते हैं। इसलिए तालाब का इकोसिस्टम में हमेशा जो है पिरामिड ऑफ बायोमास जो है उल्टा होता है। <clears throat> अब बात करते हैं कि संचित ऊर्जा का पिरामिड। तो इसमें क्या होता है, विभिन्न पोषण तलों पर प्रयोग में लाई गई ऊर्जा के परिमाण का जो निरूपण किया जाता है वो संचित ऊर्जा के पिरामिड में किया जाता है। ऊर्जा प्रायः एक इकाई भाग में निश्चित समय में देखी जा सकती है। ऊर्जा का पिरामिड हमेशा सीधा होता है, ये फैक्ट जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। प्राथमिक उत्पादक उत्पादित ऊर्जा की मात्रा 10% अपने प्रयोग में लाता है, शेष 90% जो है जैविक क्रियाओं में व्यय हो जाती है तथा 10% विभिन्न उपभोक्ताओं में स्थानांतरित हो जाती है। प्रत्येक पोषण तल पर 90% ऊर्जा का ह्रास हो जाता है और 10% ऊर्जा आगे स्थानांतरित हो जाती है। इसको हम इस जो है पिरामिड से समझने का प्रयोग प्रयास करते हैं कि <clears throat> मान लीजिए प्राथमिक उत्पादक जो बेस पे है उसने 1000 कैलोरी जो है की ऊर्जा का उत्पादन किया तो उसकी 90% ऊर्जा जो है वहीं पर ख़त्म हो जाती है उसके विभिन्न क्रियाकलापों में। अब जो है 90% का जो ह्रास हुआ उसमें से यानी 900 कैलोरी यहाँ पर ख़त्म हो गई और 100 कैलोरी जो है द्वितीयक यानी सॉरी फर्स्ट उपभोक्ता के पास पहुंची, फिर 90% का लॉस हो गया और 10 कैलोरी ऊर्जा जो है ऊपर पहुंची द्वितीय उपभोक्ता के पास, फिर इसमें से 90% लॉस हो गया इस लेवल पर और एक कैलोरी यानी नब्बे दस का एक एक परसेंट दस परसेंट ऊपर पहुंचा तृतीय उपभोक्ता के पास। तो इस तरह से ऊर्जा का पिरामिड जो है नी, नीचे सर्वाधिक ऊर्जा होती है और हर चरण में 90% ऊर्जा का लॉस होता जाता है और 10% ऊर्जा जो है ऊपर को लगातार स्थानांतरित हो जाती है। इसको लिंडेमान का नियम भी कहते हैं। ये जो नियम था ये लिंडेमान ने दिया था, इसको याद कर लीजिए, यहाँ मैंने लिखा नहीं है। अब आगे चलते हैं। जीवोम या बायोम क्या होता है? जब पारिस्थितिकी रूप से समस्त पादपों तथा प्राणियों का सम्मिलित रूप से अध्ययन किया जाता है तो उसे बायोम कहते हैं। जैसे कि फ्लोरा और फाना की हम लोगों ने बात की थी कि फ्लोरा और फाना जो है जब जीव जंतुओं का अलग अलग अध्ययन किया जाता है तो उनको अलग अलग टर्म दिया जाता है, लेकिन जब सभी फ्लोरा और फाना को एक साथ पर्यावरण के साथ उनका मिला के अध्ययन किया जाता है तो उसको जीवोम या बायोम नाम दिया जाता है। अब बायोम दो तरह के होते हैं, एक स्थलीय बायोम होता है, जैसा कि नाम से स्पष्ट है कि स्थल पर जो बायोम मौजूद है वो स्थलीय हो जाएगा और जल पर जो बायोम मौजूद है वो जलीय बायोम हो जाएगा। अब स्थलीय बायोम के उदाहरण क्या-क्या हैं ये पूछे जाते हैं अक्सर। तो सबसे पहले बात करते हैं अनुकूलतम बायोम, अयनवर्ती सदाबहार वर्षावन, विषुवत रेखीय प्रदेश जहां वर्ष भर गर्म एवं तटीय मौसम रहता है और वनस्पतियों की सतत वृद्धि होती है, उसको हम अनुकूलतम बायोम कहते हैं। फिर मन मौसमी जलवायु वाले बायोम, जहां पर वर्षा में कम से कम दो ऋतुएं ऐसी रहती हैं जिनमें तापमान एवं वर्षा का पर्याप्त अंतर होता है, यानी एक वर्ष में दो ऋतुओं में ऐसा जरूर होता है कि तापमान एवं वर्षा में पर्याप्त अंतर होता है। ये मौसमी जलवायु वाले बायोम कहलाते हैं, जिनमें मानसून बायोम, शीतोष्ण कटपटी, शीतोष्ण कटबंध कटिबंधीय पर्णपाती वन बायोम, कोणधारी वन बायोम, रूम सागरी, सवाना, ऊंची घास वाले प्रेरी, छोटी घास वाले स्टेपी, ये सब मौसमी जलवायु वाले बायोम के उदाहरण हैं। ऊष्मा व नमी या दोनों के सतत अभाव वाले बायोम, यानी जिसमें ऊष्मा या नमी ना हो या दोनों ही ना हो, तो वो कैसे कहलाते हैं? अर्ध शुष्क बायोम, ऊष्म शुष्क बायोम, शीतोष्ण शुष्क बायोम, आर्कटिक टुंड्रा बायोम और अल्पाइन पर्वतीय टुंड्रा बायोम। तो ये सभी जो है स्थलीय बायोम की अलग अलग कैटेगरीज थी और उनके एग्जाम्पल। <clears throat> अब बात करते हैं जलीय बायोम की। तो एक्वेटिक बायोम में क्या होता है, जो है गर्म जलीय बायोम आता है, जो महाद्वीपीय मग्न तट बायोम और खुला सागर बायोम में बटा हुआ होता है। फिर शीत सागर जल बायोम में ऊर्ध्वजागर ऊर्ध्वगामी जल बायोम, महाद्वीपीय जल बायोम और खुला सागर बायोम। अलवण जलीय बायोम यानी नदी, झील और तालाब के बायोम, ये इसके अंतर्गत आते हैं। फिर इकोलॉजी के अब हम कुछ और इम्पोर्टेंट फैक्ट देखते हैं जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इकोलॉजी के जनक अर्नेस्ट हेकल को कहा जाता है। छाया प्रिय पौधे यानी ऐसे पौधे जो छाया में उगते हैं उनको हेलिफोफिलस प्लांट कहते हैं। भारत में एल्पाइन वृक्षों की ऊंचाई का स्तर कितना होता है? 3600 मीटर से 4000 मीटर तक की ऊंचाई के बीच में एल्पाइन वनस्पतियां पाई जाती हैं। भारत में स्थायी बर्फ लाइन की ऊंचाई क्या है? लगभग 4000 मीटर। अंकुरण के लिए बीजों को तम कम तापमान पर रखना क्या कहलाता है? बसंतीकरण कहलाता है। और वनस्पतियों को सड़ने से निकलने वाली गैस कौन सी होती है? तो वनस्पतियों के जो है विघटन से मीथेन गैस वायुमंडल में निकलती है। वायुमंडल में आर्ग, आर्गन गैस की मात्रा लगभग कितनी होती है? 0.93% होती है। पौधे के सभी पोषक तत्वों से युक्त कार्बनिक पदार्थ को हम ह्यूमस कहते हैं, जो मिट्टी का भी एक जो है प्रमुख भाग होता है। भारत में अवनालिका क्षरण यानी गली इरोजन से सर्वाधिक प्रभावित क्षेत्र कौन सा है? मालवा का पठार या जिसको हम चंबल घाटी भी कहते हैं। संसार का सबसे बड़ा लोयस मैदान कौन सा है? चीन में है। लोयस मैदान होते क्या हैं? लोयस उस मिट्टी को कहते हैं जो हवा द्वारा जो है विस्थापित करके यानी उड़ा कर जो है दूसरे स्थान पर इकट्ठा की जाती है और उससे बनने वाला जो स्ट्रक्चर होता है वो लोयस मैदान कहलाता है। फिर वायु द्वारा उड़कर एक दूसरे से स्थान पर पहुंची हुई मृदा का पर्टिकुलर नाम क्या है? तो इसको वातोड़ मृदा कहते हैं, जिसको इवोलियन सॉइल भी कहा जाता है। अधोमृदा या सब सॉइल मृदा के किस संस्तर को कहते हैं? तो अधोमृदा, जैसे कि पता है कि ए के नीचे जो मृदा आती है बी संस्तर में, वो अधोमृदा कहलाती है। मृदा में कार्बनिक पदार्थ की औसत मात्रा, कार्बनिक पदार्थ ह्यूमस होते हैं, तो इनकी औसत मात्रा कितनी होती है? लगभग पाँच परसेंट होती है। तो दोस्तों आज के लेक्चर में इतना ही, इसको अगले पार्ट में कंटिन्यू करेंगे। नमस्कार, धन्यवाद।